जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। तो आज के इस वीडियो को मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मुझे एक भाई ने रिक्वेस्ट किया कि संजय भाई मेरे पास से Redmi Note 9 Pro mobile है और उसमें मेरा प्रॉब्लम ये आ रहा है कि मैं किसी भी चीज़ को, जैसे कोई एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ उस टाइम पे मेरा स्विच ऑफ हो जाता है, फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है मेरे फ़ोन में कि मैं किसी भी चीज़ को करता हूँ, मुझे कोई इंपॉर्टेंट काम होता है उस टाइम पे मैं फ़ोन को ऑन करता हूँ, वो काम करने की कोशिश करता हूँ, कॉल लगाने की कोशिश करता हूँ, तो उस टाइम पे ऑटोमेटिक फ़ोन स्विच ऑफ हो जाता है, फिर अपने आप ऑन होने लगता है। तो ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है, क्या इसका सोल्यूशन है, कैसे इसको सही कर सकते हैं, तो ये वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ। अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम आ रहा है आपके Redmi Note 9 Pro mobile या तो Redmi Note 9 Pro Max mobile में, तो जो सेटिंग्स मैं आपको बताने वाला हूँ, मैं आपको बता दूँ, मैं टोटल 10 सेटिंग्स आपको बताऊँगा जिससे आप इसको सही कर सकते हो। तो अगर आपके पास ये मोबाइल है ना, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देख लीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व होने वाला है। और आप इसके बारे में जान लोगे तो आपके साथ अगर ये प्रॉब्लम अभी नहीं आ रहा है तो फ्यूचर में क्या पता आपके साथ ये होने लगे, तो आप इसको सही कर सकते हो, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखना है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो, पहली बार आकर के वीडियो को देख रहे हो, तो Sanjay Trick यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपका कोई भी प्रॉब्लम है जिसके ऊपर आपको वीडियो चाहिए, अगर आपका वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपके लिए वीडियो बना करके अपलोड कर दूंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि कौन-कौन सा ऐसा 10 सेटिंग्स है जिससे कि आपके फ़ोन में यह प्रॉब्लम आ जाता है और उसके कैसे सही कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको जो कुछ बताने वाला हूँ सब कुछ मोबाइल के स्क्रीन पे दिखाऊंगा और फिर बताऊंगा, ताकि आपको सब कुछ समझ में आ पाए और आप कर पाए, तो आपको डिस्प्ले पे सब कुछ शो हो जाएगा। तो सबसे फर्स्ट मैंने यहाँ पे नोट करके रखा हुआ है सब 10 पॉइंट, तो मैं आपको बताऊँगा, देख के ही बताऊँगा, इतना याद नहीं रह पाता है। तो सबसे फर्स्ट में सॉफ्टवेयर अपडेट, अपने फ़ोन में आपको सेटिंग्स में आकर के अबाउट फ़ोन पे क्लिक करके यहाँ पे सिस्टम अपडेट का ऑप्शन मिलता है। आपको लेटेस्ट वर्जन से अपडेट करना है अपने फ़ोन को, क्योंकि आपका जो अपडेट आता है ना आपके फ़ोन में, तो बहुत सारे प्रॉब्लम को फिक्स किया जाता है कंपनी की तरफ से, तो आपको अपडेट करते रहना है। अगर आपका अपडेटेड है तो बहुत अच्छा है, ठीक है। अब आपको दूसरा क्या देखना है कि आप अपने फ़ोन को बहुत ज़्यादा यूज करते रहते हो चार्जिंग पे, जैसे कि आपको गेमिंग करना होता है, जैसे कि कोई एप्लीकेशन में कुछ चीज़ करना होता है, वीडियो देखना होता है, पिक्चर देखना होता है, तो चार्जिंग पे आप करने लगते हो, देखने लगते हो। आप कभी-कभी क्या होता है कि आप फ़ोन से बात भी करने लगते हो चार्जिंग पे। तो फ्रेंड्स आपको ऐसा नहीं करना है, आपका फ़ोन इससे ख़राब हो जाएगा। आप चार्जिंग पे अगर आप फ़ोन को यूज करते हो तो चार्जिंग होने टाइम पे भी बहुत ज़्यादा वहाँ पे पावर लगता है, और आप किसी चीज़ को कर रहे हो तो वो भी वहाँ पे पावर लगता है, तो डबल पावर वहाँ पे लगेगा, तो आपका फ़ोन ख़राब हो जाएगा, आपका फ़ोन हीट होने लगेगा, आपका फ़ोन हैंग होने लगेगा, आपका बैटरी ख़राब हो जाएगा, तो आपके साथ ये प्रॉब्लम आ सकता है। तो आपको ऐसा नहीं करना है कि आप फ़ोन पर चार्जिंग पे लगा करके गेमिंग कर रहे हो, पिक्चर देख रहे हो, सब कुछ भी नहीं करना है। आपको फ़ोन को चार्जिंग पे लगा कुछ करना ही नहीं है, आराम से फ़ोन को चार्जिंग पे लगाइए और उसको चार्ज होने दीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, आपके अपने मोबाइल के सेटिंग्स में आना है और सेटिंग्स में आने के बाद में स्क्रॉल करके नीचे आने, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मैनेज ऐप्स का, आपको मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको क्या करना है कि आप अपने फ़ोन में ज़्यादा एप्लीकेशन इंस्टॉल करके नहीं रखिए। अपने फ़ोन में ज़्यादा एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हो तो आपके फ़ोन का स्पेस भी खा लेता है, वहाँ पे स्पेस फुल हो जाता है और आपके फ़ोन में बैकग्राउंड में वो एप्लीकेशन रन करता रहता है। इसके कारण से भी आपका फ़ोन हैंग होने लगता है, आपका फ़ोन हीट होने लगता है, आपका आपके फ़ोन में स्विच ऑफ और स्विच ऑन होने वाला जो प्रॉब्लम है वो आ जाता है। तो आपको ऐसा नहीं करना है कि आप अपने फ़ोन में ज़्यादा एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहे हो जिसका कोई काम ही नहीं है। आपको चेक करना है यहाँ पे ज़्यादा एप्लीकेशन आपको लग रहा है, जो फालतू का एप्लीकेशन लग रहा है उसको आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। क्लिक करिए और यहाँ पर आपको एक अनइंस्टॉल का नीचे बटन मिलेगा, क्लिक करके अनइंस्टॉल कर सकते हो। फिर यहाँ पे चौथे नंबर पे क्या आ जाता है कि आप अपने फ़ोन में ज़्यादा गेमिंग नहीं करिए। अगर आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम आ गया है और आपको लग रहा है कि मेरा फ़ोन स्विच ऑफ हो जाता है ऑटोमेटिक, स्विच ऑन हो जाता है ऑटोमेटिक, तो आप अपने फ़ोन में थोड़ा कम गेम करिए। आप अपने फ़ोन में कम गेमिंग करिए और ज़्यादा गेमिंग करते हो तो आपके साथ ये प्रॉब्लम आएगा, क्योंकि गेमिंग में बहुत ज़्यादा पावर लगता है। आपको पता है कि मतलब आठ आठ जी बी रैम वो वहाँ पे जो है खा लेता है गेमिंग करते टाइम पे। तो आपको ऐसा नहीं करना कि गेम बहुत ज़्यादा खेल रहे हो, कम करिए, फिर आपका फ़ोन ठीक हो जाता है तो धीरे धीरे उसको सही करिए, अपने हिसाब से खेलने लगे, कोई दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन जब आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम है तो आप थोड़ा कम खेलिए। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर आपके फ़ोन में फिर भी ये प्रॉब्लम आ रहा है जो मैंने आपको चार टिप्स दिया है उसके बाद भी, तो आपको अपने फ़ोन को एक बार रीसेट करके देखना है, ठीक है। तो आपको उसके लिए सेटिंग्स में आना है और सेटिंग्स में आने के बाद में यहाँ पे बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करके आपको यहाँ पे सबसे पहले एक बैकअप ले लेना है ताकि आपका आपके फ़ोन का डाटा वहाँ पे लॉस ना हो। बैकअप लेने के बाद में यहाँ पे लोकल बैकअप पे क्लिक करोगे तो बैकअप लेने के बाद में यहाँ पे देखोगे तो एक फैक्ट्री डाटा रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके इसको रीसेट कर सकते हो, क्योंकि आपके फ़ोन में प्रॉब्लम है तो ये बिगेस्ट प्रॉब्लम है फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होना, तो आप इसको पहले रीसेट करके देखिए, क्या पता सही हो जाए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक और जो है यहाँ पे इससे भी प्रॉब्लम आपका सॉल्व नहीं होता है रीसेट करने के बाद भी, तो एक हार्ड रीसेट होता है उसको भी कर सकते हो। आपको अगर नहीं पता है कि हार्ड रीसेट कैसे किया जाता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा, आप हार्ड रीसेट करके भी देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में एक सेटिंग्स भी ऐसा होता है जिसके कारण से आपका ये प्रॉब्लम आ जाता है। एक्चुअली में ये सेटिंग्स है, मतलब इसलिए ये सेटिंग्स दिया गया कि अगर आप अपने फ़ोन को उस टाइम पे ऑफ़ करना चाहते हो तो उस टाइम पे ऑफ़ हो जाएगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको सेटिंग्स में ही क्लिक करना है और यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पे एक बैटरी एंड परफॉर्मेंस का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। तो आपके सामने एक शेड्यूल पावर ऑन ऑफ का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करके यहाँ पे देखिए मैंने ऑन करके रखा है। मैं अपने फ़ोन को ऑटोमेटिक स्विच ऑफ करवाता हूँ, फिर ऑटोमेटिक ये ऑन भी हो जाता है जिस टाइम पे मैंने फिक्स किया है। तो देखना है कि अगर आपके फ़ोन में ये ऑन है तो इस दोनों को ऑफ कर देना है, फिर यहाँ पे आपको डन कर देना है, फिर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। क्या पता यहाँ से ये ऑन हो तो इसको देख लीजिएगा, ये ऑन होगा तो ऑफ कर दीजिए, फिर डन कर दीजिए, आपका प्रॉब्लम ही सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। फिर भी अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम आ रहा है तो क्या पता आपके फ़ोन में वायरस आ गया हो, ठीक है।
तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको सेटिंग्स में ही यहाँ पे एक स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, स्टोरेज पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे एक कैचेज डाटा का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करके इसको क्लियर कर देना है, ठीक है। ओके के बटन पे क्लिक करोगे तो ये क्लियर हो जाएगा। तो आपको ये भी करके देख लेना है। अगर इससे भी नहीं होता है तो एक और मैं आपको बता देता हूँ, आप अपने बैटरी प्रॉब्लम का जो आपके साथ ये जो प्रॉब्लम आ रहा है स्विच ऑफ होने वाला, तो आपके साथ ये बैटरी प्रॉब्लम के साथ भी हो सकता है। अगर आपका बैटरी ख़राब हो गया हो, क्योंकि आप अगर अपने फ़ोन को चार्जिंग पे यूज करते हो तो आपका बैटरी ख़राब हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, अपने सर्विस सेंटर पर जाना है, वहाँ पर बताना है कि मेरे साथ ये प्रॉब्लम हो रहा है। वो सारा डिटेल में आपको बता देंगे कि आपका बैटरी ख़राब है कि आपका सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम है कि क्या है, सब कुछ वो लास्ट ऑप्शन में आपको बता रहा हूँ। आपको अपने सर्विस सेंटर पे जाना है, वहाँ पे पूछना है, बताना है ये प्रॉब्लम मेरे साथ है, वो सब कुछ डिक्लेयर कर देंगे और आप उसको कुछ चार्ज पे करते हो तो आपका फ़ोन सही भी कर देंगे। आप बता देंगे कि आपके साथ ये प्रॉब्लम आ रहा है, इतना चार्ज लगेगा, तो वो सही कर देंगे, ठीक है। और एक और आपको मैं बता देता हूँ यहाँ पर एक और प्रॉब्लम कि आप अपने फ़ोन को रीसेट एक बार ज़रूर से करके देखिएगा सर्विस सेंटर से, सर्विस सेंटर में जाने से पहले, ठीक है, क्योंकि क्या पता रीसेट करने से ही सॉल्व हो जाए तो आपको चार्ज नहीं लगेगा, ठीक है। तो बस यही था कुछ सेटिंग्स, कुछ टिप्स जिसके कारण से आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। करके एक बार आप देख सकते हो, क्या पता आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। जो मैं आपको टिप्स दिया हूँ, दस टिप्स दिया हूँ, तो करके देखिए। अगर फिर भी नहीं होता तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मैंने इसके ऊपर एक ऑलरेडी वीडियो पहले भी बनाया है, उस वीडियो को भी जा करके देख सकते हो। मैंने उसमें बताया था कि Redmi Note 8 Pro, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, रेडमी मोबाइल में किसी भी मोबाइल में आप कर सकते हो, तो उस वीडियो को भी जा करके देख सकते हो। आपको आसपास कहीं पे दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करिए, जा करके देख सकते हो। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम। जय हिंद, वंदे मातरम। जय हिंद, वंदे मातरम।